हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BOSS Infozone में। आज हम अपने सभी दिव्यांग साथियों को, जो लोग शहर से बिलोंग करते हैं उनको भी, जो लोग गांव से बिलोंग करते हैं, शहर और देहात दोनों के बारे में आज हम जानकारी देने वाले हैं कि आप सभी का हमेशा कमेंट आ रहा है मेरे पास कि सर हमें इस प्रकार का या फिर इस प्रकार की योजना का लाभ नहीं मिल रहा है, इस योजना का लाभ पाने के लिए हमें क्या करना होगा। तो गाइज आज हम इसी के ऊपर डिस्कस करेंगे। वीडियो छोटी सी है, आप लोग एंड तक देखिएगा। सबसे पहले हम आप सबको बता दें, जो लोग देहात में रहते हैं, गांव में रहते हैं, उन सभी दिव्यांग साथियों के लिए अगर उनके पास कोई भी कागजाती या फिर सरकारी योजना से रिलेटेड परेशानी है तो उनको अपने गांव के जो कर्मचारी है उनसे पूछ लेना चाहिए या फिर उनके जो मुखिया है उनसे पूछ लीजिए। अगर ये दोनों नहीं बताते हैं आपको रियल और सटीक जानकारी, तो आप अपने ब्लॉक लेवल पे जाकर, अपने ब्लॉक पे जाकर आप वहाँ पे बहुत बड़ा एक बैनर लगा रहता है दिव्यांगजन के आरक्षण के लिए, रिजर्वेशन के लिए आप क्या-क्या फ्री ऑफ कॉस्ट गवर्नमेंट की योजनाएं को ले सकते हैं। ठीक है, ये रहा जो हमारे दिव्यांग व्यक्ति गांव से बिलोंग करते हैं। और जो लोग शहर से बिलोंग करते हैं उनके लिए हमारी राय ये है, आप सब जानते हैं शहर में बहुत बहुत सारी सुविधाएं अवेलेबल होती है, खास करके शहर के जितने भी काम होता है वो ऑनलाइन प्रक्रिया के हिसाब से होता है, ठीक है, और देहात में जो होता है ऑफलाइन के हिसाब से होता है। तो गाइज आप सबको हम क्लियर कर दें कि जो लोग शहर से बिलोंग करते हैं उनको अपने जो म्यूनसिपाल्टी होता है या फिर अपने वार्ड कमिश्नर से आप मालूम कर सकते हैं, जो आपके वहाँ का अधिकारी रहता है, आप उनसे सही और सटीक जानकारी ले सकते हैं, आप मालूम कर सकते हैं। अगर आपको ये भी नहीं मालूम है तो आप अपने मोबाइल में सर्च मार के भी देख सकते हैं कि आपके राज्य में दिव्यांग व्यक्तियों के लिए सरकार की तरफ से क्या-क्या प्रावधान रखा गया है। आप सब जानते हैं कि हम आप सभी के लिए अलग-अलग प्रकार के और आप सभी के कमेंट के ऊपर हम वीडियो लेकर आते रहते हैं ताकि आप सबकी परेशानियों का किसी न किसी तरह से हल निकल सके। अगर आपके मन में इसके अलावा भी कोई पूछताछ रह गया हो या अगर आप पूछना चाहते हैं तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम जवाब देने की कोशिश करेंगे। हमारी जानकारी ये अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपना सपोर्ट दीजिएगा। हम मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के बाय एंड टेक केयर दोस्त।